Hello friends, welcome to Learn Services, this is Ram Soni. आज हम डिस्कस कर रहे हैं अर्बन मिशन के बारे में। ये स्कीम काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसे हम बोलते हैं श्यामा प्रसाद मुखर्जी अर्बन मिशन। वह देखिए, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे अर्बन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जाएँ। जैसे हमारे देश में एज ऑफ नो जो ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे बहुत सारी फैसिलिटीज़ ऐसी अवेलेबल नहीं, जैसे हेल्थ फैसिलिटीज़ की बात करें, एजुकेशन फैसिलिटीज़ की बात करें, इंटरनेट फैसिलिटीज़ की बात करें, ये फैसिलिटीज़ आमतौर पे गाँव के क्षेत्रों में नहीं मिलती हैं। ये फैसिलिटीज़ हम इस समय प्रोवाइड कर रहे हैं गाँव के क्षेत्र में, तो इसे बोलते हैं Shyama Prasad Mukherjee urban mission. Let's talk about this one. तो यहाँ पर एक न्यूज़ यहाँ पर रही है कि इसको इम्प्लीमेंट करने में तेलंगाना फर्स्ट रैंक पर रहा है। तेलंगाना एक ऐसा राज्य है जो सन 2014 में 2014 में इसका उदय हुआ था और तेलंगाना के एज ऑफ नो जो सीएम है वो हैं के सी आर, के चंद्रशेखर राव, और यहाँ पर टी आर एस की एज ऑफ नो गवर्नमेंट है। Well now look over here, यहाँ पे आप देखेंगे एज ऑफ नो ग्रामीण क्षेत्र है, यहाँ पर हम प्रोवाइड करेंगे अर्बन फैसिलिटीज़। यदि अर्बन फैसिलिटीज़ यहाँ पे आपको मिलेंगी तो आने वाले कल में डेफिनेटली काफ़ी अच्छी बात होगी, because as of now the transformation is the need of the hour. तो आप देखेंगे यहाँ पर परफॉर्मेंस एनालिसिस की गई प्रॉपर तरीके से और उसमें यहाँ पे तेलंगाना की फर्स्ट रैंक रही। तमिलनाडु यहाँ पे सेकंड रैंक एक्वायर किया। तमिलनाडु की बात करें as of now Tamil Nadu Bharat का सबसे सदर्न स्टेट है और यहाँ पर जो गवर्नमेंट है एज ऑफ नो वो है द्रविड़ मुनेत्र कज़गम के D M K, Stalin as of now यहाँ के सीएम है। और गुजरात की बात करें तो गुजरात जो है हमारे भारत का एक one of the most important state है, इसकी थर्ड रैंक रही है। और गुजरात की कोई कंडीशन कहाँ पे, गुजरात कहाँ पर है, ये है गुजरात का लोकेशन, यहाँ पे एज ऑफ नो बीजेपी की सरकार है। तो सेकेंड और थर्ड रैंक में रहे हैं आपके तमिलनाडु और गुजरात, फर्स्ट रैंक पे रहा है Telangana. Well now look over here, यहाँ पे यदि हम बात करें, इसमें एक टैगलाइन बोली गई है, गांव बढ़ेगा देश बढ़ेगा, श्यामा प्रसाद मुखर्जी अर्बन मिशन के अंतर्गत। तो हम लोग क्या कर रहे हैं, विलेज लेवल पे प्रॉपर तरीके से क्लस्टर लेवल डेवलप कर रहे हैं, जिसमें स्किल डेवलपमेंट है, एलपीजी कनेक्शन दिया जाएगा प्रॉपर तरीके से, पाइप्ड वाटर सप्लाई, आपको याद होगा नल जल योजना जो है उसके अंतर्गत हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि हर घर तक प्रॉपर तरीके से पाइप्ड वाटर सप्लाई हो। विलेज स्ट्रीट विद ड्रेन्स, यहाँ पर प्रॉपर तरीके से ड्रेन्स फैसिलिटी हो, स्ट्रीट लाइट होंगी, इंडिविजुअल टॉयलेट्स होंगे, ये सारी फैसिलिटीज़ हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं। इसमें vermi composting for organic farming है, इंटर विलेज रोड कनेक्टिविटी है, रोड कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Upgradation of education facilities, education facilities आज ये बहुत बड़ा कंसर्न है। लिटरली ये देखा जाए तो बहुत सारे गांव हमें ऐसे देखने के मिले हैं जहाँ पर प्राइमरी एजुकेशन के लिए तो ज़रूरी स्कूल है, मतलब पाँचवीं तक आप वहाँ पढ़ाई कर सकते हैं, लेकिन इसके बाद भी आप ट्वेल्थ तक पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको तकरीबन 15 से 20 किलोमीटर ट्रैवल करके जाना पड़ता है।
और देखिए बॉयज़ के लिए थोड़ा सा आसान भी है, यदि शाम को यदि आना हो तो ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन नहीं होता, लेकिन गर्ल्स के लिए एक बहुत बड़ा कॉम्प्लिकेशन होता है। तो कहीं ना कहीं ये अपने आप में एक बड़ा कंसर्न है। इसके साथ में हम लोग ई ग्राम फैसिलिटी प्रोवाइड कर रहे हैं, एग्रो फार्मिंग प्रोवाइड कर रहे हैं, डेयरी फार्मिंग है, मोबाइल हेल्थ यूनिट्स है। मोबाइल हेल्थ यूनिट्स का फ़ायदा ये हुआ कि इससे कहीं ना कहीं हेल्थ का जो कंसर्न है हमारे देश में, स्पेशली गांव में, वो कंसर्न को हम सॉल्व कर पाएंगे। As of now health facilities का ये कंसर्न है कि हमारे यहाँ बहुत सारे ऐसे गांव ऐसे हैं जहाँ पर प्रॉपर तरीके से एक डॉक्टर, एक कह सकते हैं जिनके पास प्रॉपर डिग्री होती है, ऐसे डॉक्टर्स अवेल ही नहीं कर पाते हैं। तकरीबन 15-20 किलोमीटर के डिस्टेंस में आपको एक डॉक्टर मिलता है। सोचिए यदि कोई इमरजेंसी उस गाँव में होती है तो वो कहाँ पर जाएंगे। That's one of the concern. As of now वहाँ पर झोला छाप डॉक्टर्स अवेल काम करते हैं। झोला छाप डॉक्टर्स का मतलब है जिनके पास कोई भी डिग्री ऑफिशियल तरीके से नहीं होती है and they practice medical practices. तो यहाँ पे कहीं ना कहीं ये कंसर्न है। साथ में डिजिटल लिटरेसी पे हम प्रोवाइड करेंगे, इसके चलते इंटरनेट की फैसिलिटी प्रोवाइड की जाएंगी। तो develop of development of 300 village clusters and rural growth centres empowered by urban amenities and infrastructure by 2019। तो इसके अंतर्गत इसको लॉन्च किया गया है। Now look at here, Shyama Prasad Mukherjee rural mission की बात करें, असल में इसको सन 2016 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा लॉन्च किया गया था। और इस प्रोग्राम की बात करें, ये एक सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम मतलब जब भी हम डिस्कस करते हैं कौन सी स्कीम किस तरह की है, तो पता होना चाहिए आप लोगों को दो प्रकार की स्कीम होती है। होती है central sector scheme. Central sector scheme की बात करें, यहाँ पे केंद्र सरकार 100% अमाउंट पे करती है। एक होती है सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम, जहाँ पे केंद्र सरकार 100% अमाउंट नहीं पे करती। कभी कभी रेशियो सिक्सटी टू फोर्टी का रहता है, कभी कभी रेशियो पचास पचास का भी रहता है। तो यहाँ पर श्याम प्रसाद मुखर्जी रूरल मिशन के अंतर्गत केंद्र सरकार यहाँ पे 60% पे करेगी, राज्य सरकारें यहाँ पर 40% पे करेगी। इसके अलावा जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, हिमालयन स्टेट्स हैं, वहाँ पर 90% केंद्र सरकार पे करेगी, 10% राज्य सरकारें पे करेंगी। तो एज ऑफ नो सिस्टम ये है। तो ये है श्यामा प्रसाद मुखर्जी रूरल मिशन। आपको पता होना चाहिए सन 2016 में इसको लॉन्च किया गया था। एज ऑफ नो डेवलपमेंट की बात करें, सेंट्रल गवर्नमेंट इसमें कोऑर्डिनेशन कर रही है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के अंतर्गत से, जो जिला प्रशासन है उसके साथ कोऑर्डिनेशन करेगी सेंट्रल गवर्नमेंट। और इस कोऑर्डिनेशन में देखा जाए तो कई सारी चीज़ों को चेकआउट किया जाएगा, जिसमें प्रॉपर फैसिलिटीज प्रोवाइड करना मुख्य उद्देश्य है। रूरल मिशन की बात करें तो यहाँ पर अर्बन क्लस्टर जो बनाए जाएंगे उसमें देखा जाए तो ऐसे गांव जहाँ पर पॉपुलेशन 25,000 से 50,000 के आसपास में है प्लेन एरियाज में, और साथ में जो कोस्टल एरियाज हैं वहाँ पर 5,000 से 15,000 की इस रेंज में है डेजर्ट हिली और ट्राइबल एरियाज़ में। तो ऐसी ऐसी जगहों में हम प्रॉपर तरीके से क्लस्टर बनाएंगे। मतलब प्लेन कोस्टल एरियाज़ हैं तो 25,000 से 50,000 पॉपुलेशन होना चाहिए, लेकिन डेजर्ट हिल या ट्राइबल एरियाज़ हैं तो वहाँ पे 5,000 से 15,000 होना चाहिए। यदि ये कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो उस कंडीशन में वहाँ पर हम एक क्लस्टर बनाएंगे और उस क्लस्टर में अर्बन फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करने का प्रयास किया जाएगा।
Larger outcomes envisaged under this mission are basically जो रूरल अर्बन डिवाइड है उसको हम यहाँ पे गैप ब्रिज करना चाहते हैं। इसमें इकोनॉमिक, टेक्निकल, टेक्नोलॉजिकल ये सारे gap as of now present हैं। इसके अलावा देखा जाए तो यहाँ पे पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट को कम करने में भी काम करेगा। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो एक और है, डेवलपमेंट किया जाएगा, attracting investment in rural areas. As of now देखा जाए तो कोई भी इन्वेस्टमेंट गांव के क्षेत्रों में नहीं हो पाता है। बहुत सारे लोग गांव के क्षेत्रों में इन्वेस्टमेंट बेसिकली करना ही नहीं चाहते हैं, और यदि हम लोगों ने अर्बन मिशन चलाया तो कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट मिलेगा, प्राइवेट सेक्टर भी यहाँ पे पार्टिसिपेट करेगा, तो ग्रोथ को एक्वायर करने में काफ़ी आसानी यहाँ पर मिल सकती है। Now need of this, इसका बेसिकली ज़रूरत क्या है? यदि हम सेंसस 2011 के डेटा को देखें तो हमारे देश में एज ऑफ नो 6 लाख से ज़्यादा गांव हैं। अब इसमें देखा जाए तो 6 लाख ज़्यादा गांव है तो लिखा है, लेकिन 7000 के आसपास ही टाउन्स और अर्बन सेंटर हैं, तो कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा गैप है। यदि हम बात करें एज ऑफ नो हमारे देश में तकरीबन 69% पॉपुलेशन ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है और इसके अलावा 31% पॉपुलेशन अर्बन पॉपुलेशन है। अब देखिए 69% पॉपुलेशन जो हम बोलते हैं ग्रामीण क्षेत्रों में निवास करती है, अनफॉर्चुनेटली ये इससे कहीं ज़्यादा है। क्यों? Because हमारे यहाँ जो है नगर पंचायत के एरिया है, यहाँ पर भी नगर पंचायत के क्षेत्रों में ही प्रॉपर नगर पंचायत की बात करें इसको प्रॉपर हम सिटीज़ में काउंट करते हैं, लेकिन नगर पंचायत के एरिया में यदि हम देखें तो बहुत सारी जगहों में प्रॉपर कोई फैसिलिटीज़ अवेलेबल नहीं है, इंटरनेट की कोई कनेक्टिविटी प्रॉपर तरीके से नहीं है, ब्रॉडबैंड कनेक्शन अवेलेबल नहीं है। बहुत सारी हेल्थ फैसिलिटीज़ की बात करें तो कॉमन हेल्थ सेंटर तो हैं, लेकिन इसके अलावा स्पेशल स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स वहाँ पर अवेलेबल नहीं है। तो कहीं ना कहीं ये सारे कंसर्न यहाँ पर आज भी विद्यमान है। तो यहाँ पर 69% की जगह ये हेवली 75% क्रॉस कर सकता है यदि नगर पंचायतों को भी यहाँ पे शामिल कर दिया जाए। यदि हम एज ऑफ नो देखें तो हमारे यहाँ जो 70% पॉपुलेशन जो है गाँव में निवास करता है, ये तो आप देख लिए। नाउ 70% पॉपुलेशन में तकरीबन 50% जो पॉपुलेशन है वो अभी भी लेबर फोर्स के रूप में ही है, मतलब जिसकी कंडीशन जो है आज ही काफ़ी क्रिटिकल है, जो कंप्लीटली केवल एग्रीकल्चर पर डिपेंड करता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ पे हमें दूसरे जो सेक्टर्स हैं उसमें काम करना पड़ेगा, जिससे उन्हें प्रॉपर एक प्रकार से कह सकते हैं उन्हें एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटी मिल पाए और साथ में बाकी फैसिलिटीज़ भी उन्हें अवेल हो पाए। तो ये सारे कंसर्न हैं जिसके चलते हमें वाकई अर्बन मिशन की ज़रूरत है। और श्याम प्रसाद मुखर्जी अर्बन मिशन में as of now Telangana score the first rank. इसके अलावा देखें तो यहाँ पर जो सेकेंड रैंक पे है वो है तमिलनाडु, थर्ड रैंक पे है that's basically Gujarat. Now next mission we are talking about that's PM Kusum Yojana. PM Kusum Yojana प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। पीएम कुसुम योजना क्या है, जरा इसके बारे में एक नजर डालते हैं। पहली बात याद रखना है, union minister for power and MNRE, इसके द्वारा बेसिकली इसको हाल ही में रिव्यू किया गया। इस स्कीम के यदि हम बात करें, इस स्कीम का मेन पर्पज क्या है, इरिगेशन फैसिलिटीज प्रोवाइड किया जाए गाँव में। तो आपको यहाँ पर पीएम कुसुम योजना के अंतर्गत गांव में सोलर पंप अवेल कराए जाएंगे। सोलर पंप अवेल कराने से फ़ायदा ये मिलेगा कि जो गांव में इलेक्ट्रिसिटी का एक बहुत बड़ा कंसर्न रहता है, जो कि मैं इसमें राइट now village area में हूँ और यहाँ पे कंसर्न ये है कि यहाँ पर लाइट कभी भी गुल हो जाती है, तो अपने आप में यहाँ पर जो इरिगेशन फैसिलिटीज़ हैं वो काफ़ी प्रभावित होती हैं। तो पीएम कुसुम योजना के अंतर्गत हम लोगों ने सोलर पंप प्रोवाइड करने का फैसला किया है। तो इससे कहीं ना कहीं गाँव के क्षेत्रों को काफ़ी बेनिफिट मिलेगा। यहाँ पे यदि हम बात करें इनिशिएटिव किसका है, ये इनिशिएटिव है ministry of new and renewable energy sources का। अब देखिए इसका फुल फॉर्म है प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, पीएम कुसुम स्कीम। प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा, प्रधानमंत्री किसान ऊर्जा सुरक्षा एवं उत्थान महाअभियान, पीएम कुसुम योजना, याद रखिए काफी इंपॉर्टेंट है। इस स्कीम के अंतर्गत हम गांव में सोलर पंप और जो ग्रिड कनेक्टेड सोलर कनेक्टिविटी है इसको प्रोवाइड कराएंगे। अब इसमें देखें तो इसको स्कीम को फरवरी 2019 में लॉन्च कर दिया गया था, तो लॉन्चिंग टाइम आपको थोड़ा याद रखना है, एटलीस्ट ईयर तो पता होना चाहिए। इसका मेन पर्पज क्या है कि फाइनेंशियल और वाटर सिक्योरिटी जो है प्रोवाइड की जाए। अब इस स्कीम के अंतर्गत हमारा प्लान ये है कि हम लोग जो रिन्यूएबल कैपेसिटी है इसको 25,750 megawatt by end of 2022 add कर देंगे। हालांकि इसमें बहुत ज़्यादा ऐड तो नहीं हो पाया, लेकिन फिर भी हमारा जो प्लान है वो काफ़ी एम्बिशियस प्लान था। पीएम कुसुम योजना की बात करें तो यहाँ पर मेन पर्पस क्या है कि यहाँ पर आपको सोलर पंप अवेल कराए जाएंगे, जिसमें प्रॉपर तरीके से आपको पैनल, सोलर पैनल दिए जाएंगे और साथ में सोलर पंप दिए जाएंगे। अब इसमें कौन कितना खर्च करेगा इसके बारे में ज़रा एक नज़र डाल लेते हैं। केंद्र सरकार कितना खर्च करेगी, राज्य सरकार कितना खर्च करेगी। तो लुक ओवर there, PM कुसुम योजना के बारे में यदि आप देखें तो as of now 27.5 lakh solar water pumps will be distributed among the farmers. सत्ताईस दशमलव पाँच लाख सोलर वाटर पंप हम लोग प्रोवाइड करेंगे किसको, फार्मर्स को। 17.5 lakh pumps will be installed off grid to aid irrigation needs of farmers in remote location. 10 lakh pump की बात करें तो इसको इंस्टॉल किया जाएगा जहां पे where grid is available along with solarization of existing pumps. तो ये कुछ महत्वपूर्ण चीजें हैं। और यहाँ पर देखें तो farmers can sell surplus solar power generated off grid to discoms. Distribution companies को देखिए यहाँ पे यदि सोलर पैनल लगाए जाएंगे तो सोलर पैनल से ऑब्वियस सी बात है सोलर पंप में जब इस्तेमाल कर लिया then wonderful. और इसके अलावा यदि मान लीजिए सपोज करिए सोलर पंप उस समय नहीं चल रहे हैं तो उस कंडीशन में आप उसको ग्रिड में सप्लाई कर सकते हैं। और इससे बोला गया कि फार्मर्स यहाँ पे साठ हजार रुपए पर एकड़ के हिसाब से अर्निंग भी कर सकते हैं एनुअल। और grid connected solar power plant की बात करें of up to 2 megawatt capacity each will be installed in rural areas. तो ये भी प्लान है प्रॉपर तरीके से जिससे हम गांव को सोलर एनर्जी प्रोवाइड करेंगे। Now look at the next picture over here. अगली पिक्चर में ये है कि यहाँ पर याद रखना है आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, ऐसी स्कीम में पूछा जाता है क्या ये स्कीम सेंट्रली स्पॉन्सर्ड है या सेंट्रल सेक्टर स्कीम है, तो आपको पता होना चाहिए सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम है। क्योंकि यहाँ पर केंद्र सरकार सारा अमाउंट पे नहीं कर रही है तो पीएम कुसुम योजना में याद रखिएगा सोलर पंप यहाँ पे इंस्टॉल किया जा रहा है और साथ में यहाँ पे केंद्र सरकार और राज्य सरकारें दोनों ही थर्टी थर्टी परसेंट अमाउंट पे करेंगी। तो थर्टी परसेंट यहाँ पे केंद्र सरकार पे कर देगी, थर्टी परसेंट यहाँ पे राज्य सरकार पे कर देगी, मतलब सिक्सटी परसेंट यहाँ पे गवर्नमेंट के द्वारा पे किया जाएगा। बाकी फोर्टी परसेंट की बात करें, फोर्टी परसेंट वहां पर वो इंडिविजुअल पे करेगा जिसको बेसिकली अपने यहाँ सोलर पंप इंस्टॉल करना है। अभी यहाँ पे देखें तो यहाँ पे it also include feeder level solarization. तो यहाँ पे इससे बेनिफिट क्या मिलेगा, फार्मर्स को यहाँ पे day time reliable solar power मिलेगा इरिगेशन के लिए। तो इससे कहीं ना कहीं हमारे फार्मर्स की जो कंडीशन है काफ़ी बेहतर होगी। इलेक्ट्रिसिटी का जो गैप है एज ऑफ नो देखा जाए गाँव के क्षेत्रों में, गाँव के क्षेत्र में आज भी इलेक्ट्रिसिटी की अवेलेबिलिटी काफ़ी कम है, तो उस अवेलेबिलिटी को हम प्रॉपर तरीके से इंश्योर कर पाएंगे।
पीएम कुसुम योजना, याद रखिएगा स्टेट नोडल एजेंसी जो है MNRE will coordinate with the state union territories discoms and farmers. अब देखिए डिस्कॉम्स क्या होता है समझना आपको। डिस्कॉम्स का मतलब है डिस्ट्रीब्यूटिंग कंपनीज। डिस्ट्रीब्यूटिंग कंपनीज में जैसे मध्य प्रदेश में एमपीबी है, मध्य प्रदेश इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, ये एक डिस्ट्रीब्यूटिंग कंपनीज के रूप में काम करती है। अब देखिए यहाँ पर दो प्रकार की कंपनी होती है, एक होती है पावर जनरेशन कैपेसिटी। जैसे मध्य प्रदेश की बात करें, Madhya Pradesh MPPGCL, Madhya Pradesh power generation company limited, MPPGCL एक पावर जनरेशन यूनिट है, पावर जनरेशन यहाँ पर किया जाता है। और इसके अलावा एमपीबी की बात करें, ये पावर डिस्ट्रीब्यूशन का काम करती है। थोड़ा सा आप लोग याद रखना है। स्कीम्स के बेनिफिट की यदि हम बात करें तो एज ऑफ now ये स्कीम ऑब्वियस बात है अगले 25 साल के लिए जो लैंड ओनर्स हैं रूरल ग्रामीण क्षेत्रों में उनको बेनिफिट देंगे। यदि आपका एक बार पैनल लग गया तो आपको यहाँ पर ऑब्वियस बात है अर्निंग भी हो सकती है, चूँकि पर एकड़ के हिसाब से आप पचास साठ हज़ार रुपये कमाई भी कर सकते हैं। चूँकि यदि सोलर जो इलेक्ट्रिसिटी है उसको यदि ग्रिड में सप्लाई किया जाए तो यहाँ पे फार्मर्स की एक्स्ट्रा अर्निंग हो जाएगी। इसके अलावा यहाँ पे एक और चीज़ है, सोलर पावर प्रोजेक्ट्स को भी गांव में यहाँ पर सेटअप किया जाएगा। तो इससे भी आने वाले कल में जैसे सपोज करिए कुछ, जैसे मान लीजिए अनइरिगेटेड एरिया है, यदि वहाँ पे ड्राई लैंड है, कोई कल्टीवेशन नहीं होता है, कोई खेती नहीं होती, तो उस कंडीशन में तो आप सीधे के सीधे लगा सकते हो पैनल, ओके that's fine. लेकिन मान लीजिए कुछ ऐसे एरिया हैं जहाँ पर कल्टीवेशन प्रॉपर तरीके से होता है, खेती होती है, तो उस कंडीशन में सोलर पैनल को एक पर्टिकुलर हाइट पे लगाया जाएगा, जिससे क्या होता है कि नीचे आप खेती करते रहो कोई दिक्कत नहीं, और ऊपर जो है प्रॉपर तरीके से सोलर पैनल लगाए जाएंगे। तो यहाँ पे हमें दो दो काम मिल जाएंगे, खेती भी होगी और साथ में हमें इलेक्ट्रिसिटी भी जनरेट होगी, तो ये दोनों काम यहाँ पे किए जाएंगे। सोलर पंप लगाए जाएंगे तो इससे फ़ायदा ही मिलेगा कि हमारा जो डीजल में बहुत सारा खर्चा होता है उस डीजल के खर्चे को भी हम प्रॉपर तरीके से कम कर सकते हैं। और यहाँ पर सोलर पंप काफ़ी सब्सिडाइज प्राइस में लगाई जा रही है, तो इसे फार्मर्स को लगाने में ज़्यादा दिक्कत भी नहीं होगी। Alright, now next scheme we are talking about this smile scheme. Bharat में भिखारियों की संख्या और कंडीशन को लेकर स्माइल स्कीम बनाई गई है। पहली बात रखना है, ये है एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि ministry of social justice and empowerment, हमारे देश का जो social justice and empowerment ministry है उसके द्वारा बेसिकली फॉर्मेशन किया गया कि हमारे यहाँ जो मार्जिनलाइज्ड इंडिविजुअल्स हैं, जो हमारे यहाँ गरीब तबके के लोग हैं, उनके बारे में स्कीम लॉन्च करने की बात की। इसमें देखा जाए तो इस स्कीम में इसका फुल फॉर्म क्या है, support for marginalised individuals for livelihood and enterprises. तो इसका स्माइल स्कीम किसके लिए है, ये बेसिकली हमारे यहाँ जो गरीब तबके हैं, स्पेशली भिखारियों की जो कंडीशन है उसको बेहतर करने के लिए स्कीम लॉन्च की है। सेंट्रल सेक्टर स्कीम है। इसके अलावा यहाँ पर एक चीज़ और भी याद रखना है, इसमें बाकी जो ऑर्गेनाइजेशन है वो भी कंट्रीब्यूट करेंगे। ऐसे अर्बन लोकल बॉडीज़ हैं, पंचायती राज, पंचायती पंचायत लेवल पर हम इसको काम करेंगे। वॉलंटरी ऑर्गेनाइजेशन जैसे एनजीओ वगैरह है, कम्युनिटी बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, ये सभी यहाँ पर कंट्रीब्यूट करेंगे प्रॉपर तरीके से, जिससे स्कीम को प्रॉपर तरीके से ग्राउंड लेवल पे इंप्लीमेंट किया सके। नाउ भारत में यदि हम बात करें भिखारियों की संख्या एज ऑफ नो कितनी है, तो 2011 सेंसस में जो डाटा लिए गए थे उसे भारत में एज ऑफ नो बेगर्स हैं चार लाख तेरह हज़ार छः सौ सत्तर।
चार लाख के आसपास भिखारी है और ये भी डेटा ऑफिशियल है और बहुत सारे अनऑफिशियल तरीके से बेगर्स काम करते हैं, इनके बारे में जानकारी मिल ही नहीं पाती है। उसमें मेल की संख्या ज़्यादा है, फीमेल की संख्या थोड़ी कम है। अब यहाँ पर देखा है तो वेस्ट बंगाल इसमें टॉप रैंक पे है। वेस्ट बंगाल में सबसे अधिक भिखारी है। अब देखिए ये भी अपने आप में एक बड़ा कंसर्न है कि गवर्नमेंट को यहाँ पे काम करना चाहिए कि भिखारियों की कंडीशन को बेहतर करने का प्रयास जरूर करना चाहिए, है ना। लेकिन यहाँ पर कई बार क्या होता है, गवर्नमेंट प्रॉपर तरीके से प्रयास नहीं कर पाती है। तो वेस्ट बंगाल टॉप रैंक पे है, उसके बाद सेकेंड नंबर पे उत्तर प्रदेश और थर्ड नंबर पे बिहार है। हालांकि यहाँ पे काफ़ी अनफॉर्चुनेट है कि उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा आबादी है, लेकिन तब भी ये सेकंड रैंक पे है और वेस्ट बंगाल यहाँ पे फर्स्ट रैंक पे है। That's really highly unfortunate. इसके बाद हम बात करें तो लक्षद्वीप की बात करें, लक्षद्वीप की एज ऑफ नो यहाँ पर केवल और केवल दो भिखारी हैं। अब देखिए लक्षद्वीप हालांकि बहुत छोटा राज्य है, ऑब्वियस सी बात है, बत्तीस किलोमीटर स्क्वायर एरिया में फैला हुआ है, राज्य नहीं बल्कि केंद्र शासित प्रदेश है, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर दो भिखारी होना कोई बड़ी बात नहीं है। इसके अलावा यहाँ पे न्यू दिल्ली की बात करें, न्यू दिल्ली केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे ज़्यादा भिखारी है, लगभग दो हज़ार से अधिक भिखारी है भिखारी यहाँ पे। चंडीगढ़ की बात करें, यहाँ पे रफली अराउंड वन ट्वेंटी वन बेगर्स हैं। तो ये सारी कंडीशन एज ऑफ now है। नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में असम सबसे बड़ा राज्य है, तो ऑब्वियस बात है यहाँ पे सबसे अधिक भिखारी हैं, रफली अराउंड twenty two thousand beggars are there. इसके अलावा मिजोरम की बात करें, यहाँ पे सबसे नीचे रैंक है, यहाँ पर फिफ्टी थ्री बेगर्स हैं। तो स्माइल स्कीम के अंतर्गत हम लोग जो फैसिलिटीज़ हैं बेगर्स को प्रोवाइड करेंगे, इसके अंतर्गत उन्हें प्रॉपर तरीके से इकोनॉमिक बेनिफिट मिल पाए और इसके साथ में उन्हें एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटी भी मिल पाए। तो smile scheme is launch for basically beggars. Now the next scheme we talk about the Swamitva scheme. Swamitva scheme जो है ये ई प्रॉपर्टी कार्ड्स हम प्रोवाइड करेंगे। देखिए एक्चुअली क्या है हमारे देश में एज ऑफ नो बहुत सारी जगहों में एज ऑफ नो हम लोगों ने सभी राज्यों में एक्सटेंड कर दिया है स्वामित्व स्कीम को। हमारे यहाँ बहुत सारे जगहों में आप देखेंगे कि लोगों के पास लैंड ऑनरशिप होती नहीं है। गांव में यदि हम देखें तो बहुत सारी जगहों में प्रॉपर तरीके से लैंड रिकॉर्ड उनके पास नहीं होता है। जैसे सपोज करिए मान लीजिए कि लोग रजिस्ट्रेशन प्रोसेस हमारे यहाँ आज भी कॉम्प्लिकेटेड है। ऐसे मान लीजिए यहाँ पर जनरेशन टू जनरेशन प्रॉपर तरीके से लैंड रजिस्ट्रेशन कराया नहीं गया। अब देखिए लैंड रजिस्ट्रेशन जब नहीं होता तो वहाँ पर रजिस्ट्रेशन टैक्स प्रॉपर तरीके से पे करना पड़ता है। तो उस कंडीशन में ये भी अपने आप में एक बड़ा कंसर्न है और वहाँ पर प्रॉपर तरीके से पेनल्टी पे करनी पड़ सकती है। तो ऑब्वियस सी बात है रजिस्ट्रेशन प्रोसेस करना एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड और टेडियस टास्क है। स्वामित्व योजना की हम बात करें, इस योजना को लॉन्च किया तो यहाँ पर हमारा पर्पस क्या है कि जो लैंड ओनर्स हैं, जो भी भूमि का स्वामी है, उसको प्रॉपर तरीके से हम स्वामित्व योजना के अंतर्गत उसको स्वामी भूस्वामी बना दिया जाए, मतलब उन्हें प्रॉपर तरीके से लैंड रिकॉर्ड्स दे दिया जाए। इस स्कीम को लॉन्च किया गया है पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को। देखिए 24 अप्रैल को हम लोग मनाते हैं पंचायती राज दिवस। 24 अप्रैल 2020 को स्वामित्व योजना लॉन्च किया गया था पूरे देश में। ना यहाँ पर मेन पर्पस क्या है, प्रॉपर तरीके से रेजिडेंशियल लैंड ओनरशिप आपको दी जाएगी और ये कैसे दी जाएगी, प्रॉपर तरीके से ड्रोन का इस्तेमाल किया जाएगा, उसके द्वारा ट्रैक किया जाएगा कौन कहाँ पे रहता है और उसके चलते आपको रेजिडेंशियल लैंड ओनरशिप प्रोवाइड की जाएगी। देखिए यदि आपको लैंड ओनरशिप मिल जाती है तो इससे बेनिफिट क्या होता है, इससे बेनिफिट ये मिलता है कि कल को अभी आप लोन अप्लाई करना चाहोगे तो कोलेट्रल के फॉर्म में आप उसको इस्तेमाल कर सकते हो। तो ये सारे बेनिफिट यहाँ पे मिल जाते हैं। तो ये एक रेवोल्यूशनाइज करना है हमें property record maintenance in India को।
एज ऑफ नो भारत में प्रॉपर्टी रिकॉर्ड वाकई एक बड़ा कंसर्न है, जो कि बहुत सारे लोगों के पास प्रॉपर्टी ही नहीं बेसिकली देखा जाए तो कहीं ना कहीं, और लेकिन वो रहते हैं वहाँ उस रीजन में, तो कहीं ना कहीं इससे बेनिफिट मिलेगा कि हमें हर किसी को प्रॉपर्टी रिकॉर्ड देने में आसानी होगी। और याद रहे इस स्कीम को हम लोगों ने पंचायती राज मिनिस्ट्री के थ्रू लॉन्च किया है। स्वामित्व योजना के अंतर्गत बात किया है तो रेजिडेंशियल लैंड जो है उसी को हम इसमें कवर करेंगे। यहाँ पर जो कल्टीवेबल लैंड है जहाँ पर खेती की जाती है उसको हम कवर नहीं कर रहे हैं, हम लोग यहाँ पर रेजिडेंशियल लैंड को कवर करेंगे। प्रॉपर्टी कार्ड की बात करें, आ, हर किसी को यहाँ पे प्रॉपर तरीके से प्रिपेयर किया जाएगा और वहाँ पे ड्रोन के माध्यम से किया जाएगा, तो यहाँ पे मेजरमेंट भी काफ़ी एक्यूरेट होगा। इसके अलावा यहाँ पर एक और बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, इस स्कीम का बेनिफिट क्या है, आपको प्रॉपर्टी राइट्स मिल जाएंगे, तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पे आपको बैंक से फाइनेंस प्रॉपर तरीके से करने में आसानी होगी, इसको ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। और इसके अलावा जो लैंड टैक्स गवर्नमेंट लेती है तो गवर्नमेंट को भी बेनिफिट क्या मिल जाएगा कि आपसे प्रॉपर तरीके से लैंड टैक्स ले सकती है, because कई सारे लोगों के नाम पे प्रॉपर्टी है नहीं, तो ऑब्वियस लैंड टैक्स उनको मिल नहीं पाता गवर्नमेंट को, तो इससे भी बेनिफिट यहाँ पर गवर्नमेंट को मिलने वाला है। इसके अलावा यहाँ पर देखा जाए तो एक बहुत सारी चीज़ें हैं जो डिस्प्यूट्स हैं, छोटे छोटे डिस्प्यूट्स हैं, उसको रिजॉल्व कर सकते हैं। इसके अलावा एक और चीज़ है यहाँ पर टैक्स कलेक्शन, बाकी सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई है प्रॉपर तरीके से, उसको ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो ये रहा आपकी स्वामित्व योजना के अंतर्गत। इस योजना की बात करें तो एज ऑफ नो ये बहुत बेसिक चीज़ें यहाँ पे लिखी हुई हैं, इन चीज़ों को ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं ना। अगली स्कीम है उड़ान 4.0 स्कीम। इसका फुल फॉर्म क्या है? उड़े देश का आम नागरिक। एज ऑफ नो उड़ान 4.0 लॉन्च किया गया है। उड़ान क्या है इसके बारे में जरा देख लेते हैं। उड़ान स्कीम को लॉन्च किया था सिविल एविएशन मिनिस्ट्री के द्वारा, हमारे यहाँ जो सिविल एविएशन मिनिस्ट्री है उनके द्वारा लॉन्च किया था। और यहाँ पर इसका एजेंडा क्या है, हंड्रेड डेज का। देखिए अब यहाँ पे देख रहा है आपको पचास नए रूट उड़ान स्कीम के अंतर्गत तैयार किए थे। देखिए एज ऑफ नो एविएशन में क्या होता है कि आमतौर पर वही रूट में फ्लाइट्स काम करती है, चलती हैं, जिस रूट में फ्लाइट बेनिफिशियल होती है। ऐसे मान लीजिए सपोज करिए मुंबई टू दिल्ली जाना है, तो मुंबई टू दिल्ली काफ़ी बिजी रूट है, तो यहाँ पर फ्लाइट, हर फ्लाइट जो है जितने भी कंपनीज हैं वो सारे के सारे इस रूट में फ्लाइट रन करना पसंद करेंगी। लेकिन मान लीजिए सपोज करिए आपको बताऊँ कि यदि मान लीजिए इंदौर से लेकर इंदौर से लेकर आपको बेसिकली कहीं जबलपुर जाना है, तो वो फ्लाइट का जो रूट है बहुत ज़्यादा बिजी नहीं होता। तो यहाँ पर क्या होता है, जो रन करने वाली कंपनीज होती है उनको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलता। तो यहाँ पर हम लोगों ने उड़े देश का आम नागरिक के अंतर्गत जो ऐसे छोटी छोटी जगहें हैं उनको भी कनेक्ट करने का प्रयास किया है। इसके अंतर्गत 50 नए रूट को यहाँ पर अप्रूव किया गया है। अब यहाँ पर देखा जाए तो इसके चलते हम लोगों ने एक और काम किया। देखिए आमतौर पर क्या होता है कि जो एविएशन टर्बाइन फ्यूल होता है एटीएफ, मतलब जो आप एरोप्लेन में जो फ्यूल इस्तेमाल करते हैं उसे एटीएफ बोलते हैं, वो अलग तरीका फ्यूल होता है, हाई क्वालिटी फ्यूल होता है। उसमें देखिए तो बहुत सारा वैल्यू एड टैक्स लगता है, वैट लगता है, और इसके चलते जो फ्लाइट होती है काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाती है, काफ़ी महंगी हो जाती है। तो हमने यहाँ पर प्लान किया है कि जो वैट लगता है उनमें प्रॉपर तरीके से उसको हम यहाँ पर कम कर देंगे। तो ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। वैसे पता होना चाहिए आप लोगों को, जैसे हमारे यहाँ पेट्रोल है, पेट्रोल काफ़ी एक्सपेंसिव है, आपको पता होना चाहिए, डीजल भी काफ़ी एक्सपेंसिव है।
Because of the reason कि वैसे तो देखें तो ऑब्वियसली तो पेट्रोलियम के प्राइसेस को हम कंट्रोल नहीं कर सकते क्योंकि हमारे देश में पेट्रोलियम होता नहीं है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली इसके बावजूद भी हमारे यहाँ स्टेट और केंद्र दोनों इसमें अलग-अलग टैक्स लगाते हैं और दोनों का टैक्स यहाँ पर लगने के बाद टैक्स 50% पार कर जाता है। जबकि हमारे यहाँ जीएसटी की बात करें हाईएस्ट लिमिट कितनी है, 28% की है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर जो पेट्रोल और डीजल है जो कि हमारे देश में ऑलरेडी होते भी नहीं है, तो यहाँ पे बेसिकली टैक्स बहुत कम लगने चाहिए, लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों अच्छा खासा टैक्स वसूलते हैं और इसके चलते टैक्स 50% क्रॉस कर जाता है। तो कहीं ना कहीं ये भी काफी अनफॉर्चुनेट है। बहुत सारे लोगों को ये जानकारी भी नहीं है कि यहाँ पे पेट्रोल और डीजल में इतना ज़्यादा टैक्स लगता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए पेट्रोल और डीजल में लगभग 50% ज़्यादा टैक्स लगता है। यदि किसी राज्य ने ज़्यादा टैक्स लगा दिया तो it can reach up somewhere around 60% as well. तो कहीं ना कहीं ये कंसर्न है कि यहाँ भी हमें टैक्स कम करने की आवश्यकता है, लेकिन गवर्नमेंट सडनली टैक्स कम नहीं कर सकती because government का बहुत सारा रेवेन्यू का जो लोड है वो यहीं पर डिपेंड करता है, है ना। Because जितना पेट्रोलियम, पेट्रोलियम एक एसेंशियल कमोडिटी है, तो जितना ज़्यादा पेट्रोलियम का इंपोर्ट होगा उतना ज़्यादा गवर्नमेंट को टैक्स ही मिलेगा। तो ये भी एक बड़ा सिस्टम है। एनीवे लुक एट here, उड़े देश का आम नागरिक यदि हम बात करें इस स्कीम के अंतर्गत, पहली बार इसको याद रखना है, पहली बार इसको लॉन्च कब किया था? पहली बार लॉन्च किया था सन 2016 में। सन 2016 में गवर्नमेंट ने एक एम्बिशियस प्लान के अंतर्गत इसको लॉन्च किया था। अब देखिए इसके अंतर्गत एक बनाया गया है वायबिलिटी गैप फंडिंग VGF। ये क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि जैसे मान लीजिए लॉन्च किया गया, बहुत अच्छी बात है, सब्सिडाइज फेयर्स में वहाँ पर जो ट्रैक रूट्स है, ऐसे रूट्स हैं जहाँ पर प्रॉपर बहुत ज़्यादा बेनिफिट नहीं है, लेकिन यहाँ पर जो बेसिकली यहाँ पर जो नुकसान हो रहा है कंपनीज को, उस कंपनीज को यहाँ पर वायबिलिटी गैप फंडिंग के अंतर्गत केंद्र सरकार और राज्य सरकारें जहां कनेक्ट हो रहा है उन दोनों के द्वारा वो जो नुकसान है उसकी भरपाई की जाएगी। मतलब इसका मतलब ये है कि मान लीजिए सपोज करिए, सपोज करिए मैं इंदौर से लेके ग्वालियर तक फ्लाइट चला रहा हूँ और मेरी कंपनी को यहाँ पर पर पर्सन के हिसाब से सौ रुपये का नुकसान है, तो सौ रुपये का नुकसान है तो इसे पचास परसेंट जो है केंद्र सरकार इनकर करेगी और पचास परसेंट यहाँ पर राज्य सरकार इनकर करेगी। तो इस तरह से यहाँ पे हमारा जो लॉस है वो यहाँ पर ब्रेस हो जाएगा। तो बेसिकली इस स्कीम के हम बात करें, ये एक सेंट्रल स्पॉन्सर्ड स्कीम है जहाँ पे केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों ही यहाँ पे फंड करेगी और ये प्लान किया अगले दस साल के लिए। तो ये उड़ान स्कीम, इसका नाम है उड़े देश का आम नागरिक। इसके अंतर्गत रिमोट एरियाज में हम लोग फ्लाइट की जो कनेक्टिविटी है उसको प्रोवाइड करना चाहते हैं और वायबिलिटी गैप फंडिंग के अंतर्गत केंद्र सरकार और राज्य सरकारें दोनों ही जो कंपनी है, आप बेसिकली एविएशन कंपनीज हैं, उनके नुकसान की भरपाई करेंगे। तो थोड़ा सा आप लोग यहाँ पे याद रखेंगे, सन दो हज़ार सोलह में इस स्कीम को हमारे द्वारा लॉन्च किया गया है। उड़ान स्कीम की बात करें तो यहाँ बहुत सारी चीजें हैं, seventy eight new routes were approved under the fourth round. चौथे राउंड की बात करें तो यहाँ पे अठहत्तर नए रूट को यहाँ पे अप्रूव किया गया है। तीन successful rounds of bidding were conducted by Union Ministry of Civil Aviation, यहाँ पर बिडिंग भी की गई। Seven sixty six routes had been sanctioned under Udan scheme so far. As of now सात सौ छियासठ रूट्स को हमने अप्रूव किया है। दो सौ चौहत्तर उड़ान रूट्स की बात करें ये ऑलरेडी ऑपरेशनलाइज हो चुके हैं। तो ये सारी डेटा आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन याद रखना है उड़ान स्कीम किसके लिए है, उड़े देश का आम नागरिक के अंतर्गत जो रिमोट एरियाज हैं उसको भी हम प्रॉपर तरीके से एविएशन के माध्यम से कनेक्ट करने का प्रयास कर रहे हैं।
उड़ान 4.0 की बात करें, फोर्थ राउंड है, इसको हमने दिसंबर 2019 में लॉन्च किया था। इसके अंतर्गत जो नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं या हिली स्टेट्स हैं, आइलैंड्स हैं, इसको प्रॉपर तरीके से कनेक्ट किया जाएगा। क्योंकि यहाँ पर नॉर्थ ईस्टर्न रीजन की बात करें, यहाँ पर कनेक्टिविटी बहुत खराब है, जैसे असम, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, अगर इन रीजन से बेसिकली कनेक्टिविटी बहुत ही खराब है। इसके अलावा देखें तो यहाँ पर इस प्लान को चेकआउट किया है एयरपोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया के द्वारा। अब इसके अंतर्गत जो high priority for the award of VGF viability gap funding under the scheme, तो वायबिलिटी गैप फंडिंग के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं कि जो नुकसान होगा इनका वो केंद्र सरकार और राज्य सरकारें दोनों ही अफोर्ड करेंगी। तो ये बेसिकली इसके अंतर्गत उड़ान फोर के अंतर्गत एवनली हम लोगों ने हेलीकॉप्टर्स और सी प्लेन्स को भी लॉन्च करने की बात की है, है ना। प्लेन तो प्रॉपर तरीके से लॉन्च किए जाएंगे, लेकिन इसके अलावा हेलीकॉप्टर्स और सी प्लेन्स को भी हम यहाँ पे लॉन्च करेंगे उड़ान 4.0 के अंतर्गत। लेकिन याद रखना है उड़ान 4.0 का जो मेन टारगेट है वो कौन सा है, नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स हैं, हिली स्टेट्स हैं और आइलैंड्स हैं, है ना। Now ATF की बात करें, एटीएफ ओके, ये तो ऑलरेडी डिस्कस हम डिस्कस हम कर चुके हैं। एविएशन टर्बाइन फ्यूल जो है इसमें जो टैक्स लगते हैं वो goods and service tax GST के अंतर्गत शामिल नहीं किए जाते हैं। एटीएफ का अलग टैक्स लगता है, ये वैट में आता है, वैल्यू टैक्स, जो भी केंद्र सरकारें और राज्य सरकारें अलग अलग टैक्सेस में अप्लाई करती हैं। हालांकि टैक्स काफ़ी ज़्यादा हो जाता है, बट फिर भी आपको पता होना चाहिए जीएसटी के अंतर्गत एटीएफ नहीं आता। ऑलराइट, तो ये रहे आज के डिस्कशन। इस साल that discussion को वाइंड अप करते हैं। जो गवर्नमेंट स्कीम्स हैं उसका बेसिकली हम लोगों ने जो मेन गवर्नमेंट स्कीम है जिसको डिटेल में डिस्कस करना चाहिए तो उसको डिस्कस कर लिया है। अब जो गवर्नमेंट स्कीम डिस्कस की जाएगी उसमें मोस्टली जो है आपके ईयर और कब लॉन्च किया गया था उसमें मेन चीज़ क्या है उतना ही डिस्कस किया जाएगा, बहुत ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं किया जाएगा, है ना। तो इसके अलावा हम लोग अभी हाल ही में रिपोर्ट्स जो हैं, बहुत सारी गवर्नमेंट्स की रिपोर्ट्स आती हैं, बहुत सारे इंडेक्सेस आते हैं, उसको भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए डिस्कशन को यहीं से वाइंड अप करते हैं, मुलाकात करते हैं फिर तक bye bye, take care, have wonderful day, keep forward and take care.